नमस्कार विद्यार्थियों, आर के सर Enginer's adda के लाइव यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, एक यहाँ पे टाइटल आप देख रहे हो, क्या आप गवर्नमेंट Polytechnic college में लेक्चरर बनना चाहते हैं? तो आज आपको मैं बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस। और ये वीडियो किसी भी स्टेट के लिए, किसी भी जनरल, किसी भी कैटेगरी के एस्पिरेंट्स के लिए है। और आज एक्चुअल में क्या प्रोसीजर्स होता है उसमें मैं आपको बात करूंगा। सबसे पहले देखो, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। आपको देखो, आपको भी पता है हर एक स्टेट का बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन होता है जो कि अपने गवर्नमेंट कॉलेज के लिए क्या निकालता है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस निकालता है। तो जो अभी एक एग्जांपल लेना चाहता हूँ आपका यूपी Polytechnic का। जैसे यूपी में आपको Polytechnic college में लेक्चररशिप के लिए वैकेंसीज की वैकेंसीज आई हैं, अराउंड 1200 से भी ज़्यादा वैकेंसीज हैं। तो सबसे पहले तो मैं अभी सारे स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि फर्स्ट स्टेप तो यही होता है कि आप किसी भी स्टेप के हो, आप उस फॉर्म को अप्लाई करो, फॉर्म को अप्लाई करो। एक चीज़ याद रखिएगा, इसमें जो हमारा बेसिक हमारा प्राइमरी है बीटेक आपका होना चाहिए। इसमें मैकेनिकल के लिए, Electrical के लिए, सिविल के लिए, कंप्यूटर साइंस के लिए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, मैथमेटिक्स से जो बीएससी किया है, एमएससी किया, उनके लिए सारे डिपार्टमेंट्स के लोगों के लिए वैकेंसीज हैं। स्पेशली अगर बात किया जाए मैकेनिकल, सिविल और Electrical के लिए तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो फॉर्म अभी ऑनगोइंग है, प्लीज़ इस फॉर्म को जाकर के अप्लाई करिए, सारे स्टेट के लोग अप्लाई करना। स्टेप टू होता है दोस्तों, जब आपने फॉर्म को सबमिट कर दिया, अप्लाई कर दिया, तो आपको नेक्स्ट स्टेप होता है दोस्तों प्रिपरेशंस करना। आपको प्रिपरेशंस करना पड़ेगा। अब प्रिपरेशंस के लिए सबसे पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा दोस्तों एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है। तो दोस्तों एग्जाम पैटर्न की अगर बात करें तो देखो सबसे बड़ी बात, एग्जामिनेशन पैटर्न किसी भी स्टेट में अगर यूपी का रेफरेंस लेकर के किया जाए तो देखो आपका यहाँ पे एक ही दिन में दोनों पेपर होंगे, पेपर वन पेपर टू कंप्लीटली। यहाँ पे रिटन टेस्ट है। तो रिटन टेस्ट में आपको देखो पहले पेपर में आपके कुछ टेक्निक, जो भी आपने बीटेक में जो भी सब्जेक्ट पढ़ा होगा उसमें हमारा हिंदी के साथ कुछ सब्जेक्ट दे दिए जाते हैं, फिर उसके बाद टेक्निकल में हो जाता है। हिंदी अराउंड आपका पचहत्तर क्वेश्चन, पचहत्तर मार्क्स का रहेगा, पच्चीस क्वेश्चंस और टेक्निकल क्वेश्चंस आपका रहता है। तो आपको ये तीन सौ नंबर का सौ क्वेश्चंस रहेगा, एक क्वेश्चंस तीन मार्क्स की। उसी तरह से यहाँ पे जनरल अवेयरनेस होता है। जनरल अवेयरनेस यहाँ पे सबसे बड़ी बात कि कोई ज़रूरी नहीं कि इस पर्टिकुलर एग्जाम में यूपी का पूछा जाएगा, ऑल ओवर इंडिया का जीके जो जनरल आपको जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पढ़ते हैं वो पूछा जाएगा। और फिर उसके बाद आपके टेक्निकल के सब्जेक्ट, तो ये भी हमारा तीन सौ पचहत्तर और ये भी हमारा टोटल कितना तीन सौ पचहत्तर है। अब सबसे सवाल बात होता है कि अब ये एग्जामिनेशन पैटर्न है, जैसे रिटन टेस्ट दोनों पेपर एक दिन होगा, फिर उसके बाद आपको एक चीज़ याद रखना है कि इंटरव्यू होता है। तो इंटरव्यू का बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं है दोस्तों, सौ नंबर का है। तो कम से कम आपको जो नंबर लाने हैं इसमें आपको अराउंड एक चीज़ याद रखिएगा, जो नंबर आपको लाना है साठ परसेंट के अराउंड लाना है, आउट ऑफ आठ सौ पचहत्तर के आसपास जो भी है 850 के आसपास, उसमें आपको 60% के आसपास नंबर लाने पड़ेंगे दोस्तों। अब सवाल होता है कि सिलेबस की बात। देखो, जब आप एग्जाम पैटर्न समझ जाओगे तो सबसे बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों सिलेबस को आइडेंटिफाई करना। तो सिलेबस UPPSC.nic.in पे ये सिलेबस भी जारी हो चुका है। इन जनरल आपको मैं बता दूं, इनफैक्ट वही सिलेबस है जो आप UPPSC AE examination के लिए आप पढ़ते हैं दोस्तों। सिलेबस पता चल गया तो आपको ये पता करना पड़ेगा दोस्तों कि सपोज करिएगा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस कहाँ है, तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के लिए दोस्तों रेफरेंस बना सकते हैं UP, UPPSC dot A, UPPSC AE के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस आप अपने रिस्पेक्टेड ब्रांच के। तो अगर आप रिस्पेक्टेड ब्रांच के प्रीवियस ईयर के पेपर को देखेंगे तो आपको क्वेश्चंस का लेवल पता चलेगा और किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं। दूसरा, आपको इंजीनियर्स अड्डा चैनल पे, मतलब कि मैं आपको इनफैक्ट बताऊं, अड्डा इंजीनियर्स अड्डा का जो यूट्यूब चैनल है फ्री में आप लोगों को मैं गाइड कर रहा हूं फाइव पी एम पे, फाइव पी एम पे मैकेनिकल के लिए और सेवन पी एम पे सिविल और मैकेनिकल दोनों के लिए दोस्तों। DFCCIL के बाद हमारा वही टॉपिक होगा। यहाँ पे हम आपको उस एग्जामिनेशन के लेवल के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करा रहे हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करा रहे हैं और इनफैक्ट कॉन्सेप्ट भी आपको समझा रहे हैं दोस्तों। तो ये आपको चैनल सब्सक्राइब करके, अब सवाल ये होता है दोस्तों, चलो हमने सारी एनालिसिस कर ली, सब कुछ कर लिया, तो दोस्तों हमें नेक्स्ट स्टेप क्या होता है? नेक्स्ट स्टेप होता है दोस्तों कि हमें अपना टारगेट डिसाइड करना है कि भाई हमें सिलेक्शंस लेना है कि नहीं। सिलेक्शंस लेना है तो आपको अपने कॉन्सेप्ट पे पकड़ बनानी पड़ेगी। देखो, बहुत सारे एस्पिरेंट्स जो प्रिपरेशंस कर चुके हैं वो तो भाई कंपटीशन के पार्ट हैं और वही आप लोगों के लिए जो नहीं किए हैं उनके लिए चैलेंज वाली बात है। कॉन्सेप्ट पे आपको फोकस करना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट के लिए दोस्तों आप इधर यूट्यूब की तरफ जा सकते हैं अलग अलग, या तो ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन कर लो। अगर आपके पास पैसा अच्छा खासा है तो आप ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, बेस्ट है नो डाउट। बट अगर आपके पास पैसा नहीं है, और हालांकि आजकल तो ऑनलाइन क्लास बच्चे ऑफलाइन से ज़्यादा कम मोस्ट कन्वीनियंट हो जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे फीस काफ़ी कम होती है दोस्तों, फीस काफ़ी कम होती है। अराउंड जो मैं ऑफलाइन की फ़ीस बताऊं तो मैं जो ऑफलाइन की बात अगर करूं तो ऑफलाइन में पचास हज़ार पचपन हज़ार पीएससी लेवल की तैयारी के लिए लगता है। फिर उसके बाद आपको तमाम तरह का यहाँ पे तो फीस तो, और वहाँ पे रिकॉर्डेड वीडियोज़ वगैरह नहीं मिलते दोस्तों, मैनुअली जो सामने आपको एक बार हो जाएगा हो जाएगा। यहाँ पे तो ऑनलाइन में दोस्तों रिकॉर्डेड वीडियोज़ भी हैं, टीचर्स आपका थ्री डी एनिमेशंस के साथ आपको कॉन्सेप्ट को समझा भी सकता है दोस्तों। उसके बाद इसमें टेस्ट सीरीज भी मिल जाती है, इसमें Live Classes भी मिल जाती है और उसमें आपको सारी चीज़ें फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं दोस्तों घर बैठे आपको, और फीस अराउंड तीन हज़ार के आसपास भी नहीं लगता है इसमें। तो ये ऑनलाइन के लिए कॉन्सेप्ट बहुत ज़रूरी है दोस्तों। जब आपको कॉन्सेप्ट के पता चल जाए तो दोस्तों आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा दोस्तों। कॉन्सेप्ट अगर सपोज करो ऑनलाइन किसी भी क्लास को ज्वाइन करके अगर आप कर लेते हैं तो प्रैक्टिस के लिए दोस्तों मैं सजेस्ट करता हूँ ईएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगाओ, गेट के एक नंबर के क्वेश्चंस लगाओ, और ईएससी के सारे क्वेश्चंस नहीं मात्र सत्तर परसेंट आपको आ बेसिक बेसिक दोस्तों। उसके बाद आप SSC JE के लगा सकते हो, साथ साथ आपको यूपीपीएससी के मतलब कि यूपीपीएससी का मेड इजी पब्लिकेशन का या किसी भी पब्लिकेशन का अड्डा का ई बुक ले लो, वो आप लोगों के लिए बेस्ट रहेगा। तो कहीं से भी आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा दोस्तों। जब आपका प्रैक्टिस हो जाएगा दोस्तों तो एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि बीच बीच में जो पढ़ते जा रहे हैं उसका आपको रिविजन्स करना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। रिविजन्स आपके लिए बहुत जरूरी होता है दोस्तों, एक चीज़ याद रखिएगा। तो रिविजन्स कहाँ से करें, आप अपने कॉन्सेप्ट की नोटबुक से करिए, फिर जो जो आपने प्रैक्टिस किया उसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चंस थे उसको हाईलाइटेड आपने किया तो वहाँ से हाईलाइटेड पोर्शन से रिविजन्स करिए दोस्तों। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस को रिवाइज करिए जो आपने पिछली पहली बार में गलत किया है, और इस तरह से आपको। अब दोस्तों अगर आपको प्रिपरेशंस करनी है तो मैं आपको इनफैक्ट बताऊं, हमने तीन ब्रांच के लिए लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस, अब यहाँ से आपको रिविजन्स, रिविजन्स जैसे ही आपका हो जाएगा, बस अब आप नेक्स्ट फेज में एंटर कर चुके हैं। कॉन्सेप्ट भी तैयार, प्रैक्टिस भी कर लिया, रिविजन्स भी कर लिया। रिविजन्स कोशिश करिए डे में एक बार, वीक में आपका एक बार, फिर आपको मंथ में एक बार, फिर आपको दो से तीन महीने के गैप में एक बार, मतलब रिविजन्स हमेशा साइक्लिक होते रहना चाहिए। बाकी in fact concept practice revisions हो गया। तो दोस्तों हमने आप लोगों के लिए एक हेल्प के लिए आ, बहुत बेहतरीन मतलब कि सेशंस प्लान आउट कर दिया है। क्या तीन ब्रांचेस के लिए, सिविल इंजीनियरिंग के लिए, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए। UPPSC-polytechnic lecturer का लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस आ रहा है दोस्तों। तीस सितंबर से सिविल का है, सत्ताईस सितंबर से इलेक्ट्रिकल का है, चार अक्टूबर से मैकेनिकल इंजीनियरिंग का है। और इनफैक्ट मैं आपको लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस की बेनिफिट्स बता दूं, आपको इसमें मतलब फीस आपको अराउंड सत्ताईस सौ रुपये के आसपास है दोस्तों, फीस बहुत कम है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, वाई टू जीरो वन कोड लगा देंगे तो जो आपको वहाँ पे बारह हज़ार का बैच मिलेगा, या आपको सेवेंटी एट परसेंट ऑफ के साथ ये बैच आपको सत्ताईस सौ भी से भी कम मिलेगा दोस्तों। तो ये एक चीज़ याद रखिएगा, one of the best and premier आप, आपका कॉन्सेप्ट वाला बैच। इसमें क्या क्या मिलेगा आपको, रीजनिंग भी मिलेगा आपको, पूरा का पूरा हिंदी मिलेगा आपको, पूरा का पूरा नॉन टेक्निकल सेगमेंट मिलेगा, पूरा टेक्निकल मिलेगा, सारी चीज़ें आपको मिलेगी दोस्तों इसमें, याद रखिएगा। वन स्टॉप सोल्यूशन है सरसों आपको आपके यूपीपीएससी पे पूरा डिटेल्ड कॉन्सेप्ट मिलेगा दोस्तों। ये क्रैश कोर्स नहीं है, डिटेल्ड कॉन्सेप्ट वाला बैच है दोस्तों। तो आपके प्रिपरेशंस के लिए बहुत अच्छा बैच है, आप चाहो तो इसको एनरोल कर सकते हो। याद रखना वहाँ पे अगर आप बारह हज़ार दिखाएगा, अगर आप चाहते हो कम तो वाई टू जीरो वन वाला। एक ऑप्शन और भी है दोस्तों आप लोगों के लिए, आपके रिस्पेक्टेड ब्रांच का महापैक ले लो तो उसमें SSC JE का भी बैच, यूपीपीएससी का भी बैच, एनएचपीसी का भी बैच, और आपको यूपीपीएससी का Polytechnic lecturer का टेस्ट सीरीज, बुक, सारी चीज़ें मिल जाएंगे। ये महापैक बच्चे छः छः महीने के पैक में अवेलेबल है। छः महीने का लेते हो तो आपको अराउंड इकतीस सौ का पड़ेगा, इकतीस सौ का पड़ेगा जब आप Y two zero one code use करोगे दोस्तों। तो जाइए फटाफट, आइदर आप टेस्ट और ई बुक और ये बैच आपको दोनों चाहिए तो आप अपने ब्रांच का महापैक ले सकते हो, मैकेनिकल का महापैक, सिविल का महापैक, इलेक्ट्रिकल का। इसके लिए अड्डा के ऐप पे जाओगे, एग्जाम सेक्शन में सेलेक्ट करना पड़ेगा engineering examination, engineering exam.
अब इंजीनियरिंग एग्जामिनेशन में एक, कई सारे ऑप्शंस आते हैं, तो महापैक पे जाओ, या आप सर्च कर लो बस मैकेनिकल इंजीनियरिंग का महापैक, जो भी आपको यहाँ पे इसमें ज्वाइन करना है आप महापैक ले लो दोस्तों। महापैक में भी आपको Y two zero one code use करना है, you will get the seventy eight percent off, right. तो ये आपको चीज याद रखिएगा। तो थैंक यू, उम्मीद करते हैं आपको स्टेप बाय स्टेप मैंने प्रोसेस बता दिया, और यही पैटर्न मैं इनफैक्ट आपको बता रहा हूँ हर एक स्टेट के लिए होता है। किसी भी स्टेट के Polytechnic college में लेक्चरर बनना चाहते हैं, सैलरी बहुत अच्छी होती है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। वन ऑफ द बेस्ट आप लोगों के लिए मौका होगा दोस्तों। ओके, तो उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें समझ में आया। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करिएगा जरूर दोस्तों अपने दोस्तों तक। तो ये जो बैच हमारा आ रहा है अभी एक से दो दिन बाद शुरू हो जाएगा, तो बैच शुरू होने के पहले स्टार्टिंग से पढ़ने का आनंद ही दूसरा है दोस्तों। मैकेनिकल की जब क्लास शुरू होगी तो उसमें थ्योरी ऑफ मशीन शुरू होगा दोस्तों, पहले से बेसिक से एकदम जीरो से लेकर एडवांस लेवल तक। तो उम्मीद करते हैं सारे एस्पिरेंट्स उसमें जरूर ज्वाइन करें। Okay, thank you, bye bye, take care. और यही एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है दोस्तों। एक बार अगर आप ये इसका रेफरेंस बना के कर दिया ना, तो किसी भी स्टेट में अगर आपको वैकेंसी आएगी आप क्रैक कर लोगे चार से पाँच महीने का टाइम। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं एग्जामिनेशन ज़्यादा लेट नहीं होगा, जल्दी ही एग्जामिनेशन भी आपका हो जाएगा दोस्तों। इसलिए आप अपनी प्रिपरेशन शुरू करिए, ठीक है। Thank you.